कराची बार के खिताब कंदे पी टी आई चेर्मेन इमरान खान चेहोत अगुने वजीरादम मौशर के जड़े अदालत जेयाटी में गेलोत करप्ट माफ्या के पेगाम्ब्योत आने सब नी जो वारो हींदो उने जो तारीक अबुदाय पई तकनें बे अदालत ताकतवर में हतन विदा जिते ताकतवर लाएक आई कमजोर लाबियो कानून हो जेता है उओ मौशरो तरकी नाये करे सकनो संदर चाउनो तो पानामा केसर बाबर सवा सालत आई जेको जहाद थे हो उन्हें जो फिसला है तो वक्त आए ऐहाने हमेशा लाए पाकिस्तान तब्दील थी चुकुआ है जिस माशरे में इंसाफ नहीं वहाँ ताकतवार के लिए कानून गमजोर के लिए दूसरा जन्रल का कानून हो जाता है जिसकी लाथी उसकी बैंस कभी भी वो माशरा तरकी ने कर सकता उसमें इनसान की क्रियेटिविटी खतम हो जाती है ये जो पैनमा का सारा स्ट्रगल हुई है ये सवा साल की जो जहाद हुई है ये पैनमा पेपर्स के उपर ये पाकिस्तान के अंदर एक डिफाइनिंग मोमन्ट है मेरे खाल में और इंशाल्ला हमेशा के लिए पाकिस्तान बदल चुका है कभी भी इस मुल्क में एक पाकिस्तान बदल चुका है कर ताकत वर माफिया कभी भी उसको कानून के नीचे नी लाया गया वह ये नहीं कह रहा क्योंके नवाज श्रीफ को पता है कि तीन सौ अरब रुपया जो इस मुल्क से बाहर रिकाला और उसके बच्चों के नाम पे कंपनीज पे महलाग पे जो आज उसका पैसा बाहर पड़ा हुआ है उसको ये पता है कि कानून ये कहता है कि अगर आप पब्लिक ऑफिस होल्डर हैं आपको जवाब देना पड़ेगा कि ये जो आपने पैसा आपका जो आपने जो ये एसेट्स बनाए है ये किस पैसे से बनाए है ये आपकी जिम्मेदारी है इमरान खान चोद नवाशे सा अगर जेके मानू चाओन पया ता जमूरत खत्रे में आए असलम उए पांजी करप्चन के खत्रे में दिसी रहा है पीटी ऐसरवराच ओध करप्ट माफिया एक्टदार में इंदिया है आई जड़े हूआ वापस इंदिया है ता जेल में दिया है उमें ते इंदर डियान में एड़ी तब्दिली इंदिया योनस आई पाकेस्तान अगते वदन दो 1990 के अंगर जब बेदेजिर की गभर्मन गिरी आस्ते ज़र्दारी प्राइमिनेस्टर हाउस से सीधा जेल जब बेदेजिर की कभर्मन 93 में वापस आई जेल से सीधा प्राइमिनेस्टर हाउस पीटियास सर्वराय अमिनान खांचे हो तो मुलका में जमर्यत के वदायन जोईकी तरीको आए ता वक तक आग चुंडू कराएंव जन